2024 के अंदर ऐसे कौन सा सेक्टर है जो आपको तेजी दिखा सकता है यानि कि उस सेक्टर के अंदर जो शेयर है या कंपनी है वो आपको अच्छा कासा रिटन बना कर दे सकती है सवाल सभी के मन में है और उसके लिए आप थोड़ा सा पास्ट में जाकर देखिए जिस तरीके से 2023 के अंदर रेलवेस सेक्टर ने आउटपरफॉर्म किया उसके पीछे कारण क्या थे आप जरा एक बार उनका आकलन करके देखिए सबसे पहले गवर्मेंट का इन सेक्टर के अंदर विचे रिठेश रूप से फोकस करना सेक्टर के लिए ऐच्छे पॉलिसी लाना और दूसरा इन कंपनियों का फिनेंशल में यहाँपर सुधार दिखना और fundamentally कंपनियों का सुधार दिखना कहने का मतलब कंपनियों के financial fundamental यहाँ पर अच्छे खासे सुधरे जिसके कारण इन कंपनियों की री रेटिंग होई इस सेक्टर की री रेटिंग होई ऐसा ही सेक्टर इस समय में 2024 के अंदर जो भरता हुआ दिखाई दिरा है वो सेक्टर लगता है बैंकिंग सेक्टर जिस तरीके से गौर्मेंट ने PSU बैंकों के अंदर पास्ट में सुधार किये हैं RBI ने जिस तरीके से सुधार किये हैं अब उसका impact बैंकिंग सेक्टर के asset quality पर आपको साप साथ दिखाई दे रहा है जो बैंक अब तक लॉस में थे आज से दो साल पहले लॉस दिखा रहे थे वो अच्छे कासे profit में आकर double digit ROI वाले बैंक बनते जा रहे हैं और PSU सेक्टर के जो बैंक हैं आप देखिए उनके valuation किसे साप से समय मिल रहे हैं valuation wise भी सस्ते हैं asset quality में भी सोधार है financial ratio में यहाँ पर अच्छे खासी बड़त दिखाई दे रही है तो क्यों नहीं PSU सेक्टर के banking stock इस समय चल सकते हैं और आज जो मैं आपके साथ दोनों ही bank discuss करूँगा इन bankों का नाम है Union Bank of India और Private Sector Bank IDFC First Bank दोनों ही bankों के नतीजे यह बता रहे हैं कि यह stock अगर banking stocks के अंदर rally आती है यह दोनों ही bankों के अंदर आपको अच्छी बड़ी rally दिख सकती है Hello friends मैं विपिंजन founder of learn equity with विपिंजन Friends अगर आप share market में DMAT account खुलवाना चाते हैं तो आप हमारे channel पर दिए गए link के माद्यम से आप stocks के साथ DMAT account खुलवा सकते हैं अगर आप हमारे link से आप stocks के साथ DMAT account खुलवाएंगे तो हम आपको telegram पर premium membership free of cost प्रवाइड कराएंगे जहां पर आपको market updates daily basis पर free of cost प्रवाइड कराएंगे जाते हैं पहले हम डिसकस करते हैं Union Bank of India को Union Bank of India को हम past में भी काफी बाट डिसकस कर चुके हैं आज से 5-6 महीने पहले भी हमने इसको डिसकस किया था और उसके बाद भी काफी इस पर वीडियो बनाई है और यह bank लगबग 85 रुपीज से 140 रुपीज के आसपा जा चुका है अगर आप पिछले 5-6 महीने के अंदर देखें इस bank के profit में यहाँ पर काफी बड़ी growth दिखती है और अगर आप इस quarter के profit की बात करें इस bank की net profit की तो इस bank ने 3500 करोड रुपे का profit record किया है Q3 के अंदर तो जिस bank का एक quarter का ही profit 3500 करोड रुपे का है तो आप सोचिए वो bank साल भर के अंदर कितना बड़ा profit बना सकता है और फिर इस bank के अंदर आगर आप देखें तो institute investors का जो institution investors है उनका भी जवरदस विश्वास बना हुआ है bank ने recently QIP भी किया था जिसमें qualified institution investors ने यहाँ पर bank में पैसे लगाए है 5000 करोड रुपे के आसपास bank ने यहाँ पर institutes को share बेचे थे 5000 करोड के और यह सब बातों के साथ साथ bank के financial जैसे मैंने आपको बताया वो काफी strong होते जा रहे हैं जिसके कारण इस bank के अंदर हमें तेजी दिखी है और अभी मुझे लगता है यह तेजी की शुरुवात है अभी तो इसमें काफी लंबी तेजी बाकी है क्योंकि आप एक नजर अगर आप bank की result माट डालें तो आपको पता लगेगा जो bank का deposit है उसके अंदर लगबग 10% की growth है y on y basis पर 11,72,455 करोड रुपे bank का total deposit है जो पिछले financial year के same quarter की मुकाबले लगबग 10% ग्रोड हुआ है अगर आप advances की भी बात करें यानि की जो bank ने loan बाते हैं या आप advances की बात करें तो लगबग 8,95,974 करोड रुपे की advance यहां पर दिखाई दे रहे हैं जिसके अंदर लगबग 11,5% की growth है bank के अगर आप net interest income की भी बात करें तो net interest income 9,168 करोड रुपे record हुई है जो के पिछले financial year के same quarter में लगब 8,628 करोड रुपे थी तो bank की net interest income में भी growth है return on assets 1.07 के पास पहुच गई है जो की 0.73 थी gross NPA 7.93 से reduce होता हुआ 4.83 पर आचुका है yon y basis पर net NPA 2.14 वाला 1.08 हो चुका है provision covering ratio 88% से बढ़कर 92% के आसपास पहुच चुका है निकि bank का business भी growth हो रहा है bank के asset quality भी improve हो रही है सभी पैमानों पर bank अच्छा कासा यहां पर perform कर रहा है फिर bank के अगर हम loan book के अंदर भी जाकर देखें तो bank का लगबग 12.5% के आसपास growth हुआ है bank का agree business लगबग 17.88% ग्रोव हुआ है Y&Y basis पर MSME लगबग 10.51% ग्रोव हुआ है यानि कि double digit में growth है bank के सभी verticals में जो bank जहां पर loan बाट रहा है उन सभी verticals में यहां पर double digit में growth दिखती है और अगर हम net net भी बात करें तो पिछले financial year के 9 months में अगर हम sum करके देखने हैं तो इस bank का profit 5,651 करोव रुपे था जो कि इस साल के अंदर अब तक 9 महीनों के अंदर 10,338 करोव रुपे हो चुका है 83% इस bank ने अपने profit में growth दिखाई है net profit में पिछले साल के मुकाबले तो आप सोचे जिस bank का overall profit 83% ग्रोव हुआ हो क्या उस bank के साल re-rating नहीं होगी और क्यों नहीं होगी जब bank की asset quality में सुधार है financials में हर तरीके से सुधार दिख रहा है bank के loan बाटने में हम पर काफी अच्छी growth दिख रही है और profit 83% ग्रोव हो रहा है नाइन मंत के basis पर तो आप सोचे क्यों नहीं इस bank की re-rating होगी ये तो re-rating के strong candidate दिखाई दे रहे है और जिस तरीके से PSU sector के अंदर अब इंस्टिट्स का विश्वास है private institutes का विश्वास है मैं LIC की बात नहीं कर रहा हूँ private institutes जिस तरीके से सरकारी share को लेने के लिए तयार है तो इनकी भी आगे re-rating होनी है और institutes long term investment के लिए आ रहे है short term investment के लिए नहीं आ रहे है ये लगता है FY24 के अंदर ये bank लगबक साड़े तेरा हजार करोड रुपे का profit डन करेगा और आप इस profit को अगर FY23 यानि की पिछले financial year के अंदर देखें तो लगबक 8500 करोड रुपे का profit था bank का profit आप देखिए financial year, full financial year के अंदर कितनी तेजी से बढ़ना है और ये bank FY24 के अंदर लगबक 120 रुपे की book value वाला bank दिखाई देता है यानि की March 2024 तक 120 रुपे की book value वाला bank होगा और bank लगबक double digit ROE वाला bank होगा क्योंकि bank जो है लगबक 19 रुपे के आसपास के EPS पे बैठा होगा 120 रुपे की book value वाला bank अगर 19 रुपे का EPS लाता है तो लगबक ये bank 17-18% की ROE वाला bank हो गया और bank इस समय किस price पे trade कर रहा है अपने book value के 1.2 के multiple पर जिस समय आप private sector के bankों को तो छोड़ दिजे सरकारी bankों के अंदर IDBI bank कल हमने cover किया था Yuko bank Central bank Bank of Marasht आप सब के valuation तो देखिए IOB bank इनके valuation तो देखिए price to book के कितने के multiple पे trade कर रहे हैं और यहाँ पर 17-18-19% की ROE वाला bank 1.2 के multiple पर trade कर रहा है मुझे लगता है आने वाले कुछ महिनों के अंदर ही ये bank इस financial year की earning के अधार पर कम से कम 2 के book value पर तो जरूर होना चाहिए यानि की 120 इंटू 2 240 उर्पे का target तो इसका lower base पर निकल कर आता है और banking sector की अगर reading जल्दी start हो जाती है वैसे मुझे लगता है बजार इंतजार कर रहा है interest rate घटने का जैसे ही एक interest rate कट आएगा आपको सबसे बड़ी तेजी banking sector के अंदर दिखाई देगी और उस समय शेर अपनी speed से भागेंगे तो मुझे लगता है Union Bank of India lower level पर हमें 120 रुपे का target निकल कर देखना चाहिए और आगे आगे जैसे जैसे market reading करेगी तो कोई बड़ी बात नहीं है ये bank अपने book value के 3 के multiple पर 4 के multiple पर भी दिखाई दे क्योंकि उस से में भी share महेंगे नहीं होंगे और मुझे लगता है अगर 4 का multiple पर भी मिल जाए तो जब भी ये bank अपने previous high के आसपास ही होगा दूसरा हमारा bank है IDFC first bank ये bank के management के तो आप जानती है कितना strong management है और इस bank के management ने कितना कुछ ऐसा past में किया है जिससे ये पता लगता है bank का management काफ़ strong management है क्योंकि management ने जितने भी लक्षे 2018 में set किये थे मुझे लगता है ज़्यादा तर सभी लक्षे को ये bank आज की date में achieve कर चुका है और मैं आपको bank की guidance 2.0 के बारे में भी बताऊँगा यानि कि इस bank ने 2019 के लिए नए लक्षे अपने आगे रखे हैं अब ये bank यहाँ से एक नई trajectory में जाने के लिए तयार है क्योंकि आगर आप उन target को सुनएंगे तो आपको पता लगेगा कि इस bank ने कुछ अलग ही level पर पोचने की तयारी कर ली है और वैसे result की बात करें तो bank के नतीजे बहत ही शांदार रहे हैं bank की loan book में लगबग 24.5% की growth है Y&Y basis पर जो इस समय 1,89,475 करोड पर है bank की deposit की बात करें तो लगबग 42% की growth है Y&Y basis पर जो इस समय लगबग 1,76,481 करोड रुपे पर है यानि की bank के यहाँ पर loans में deposit में double digit में growth है Y&Y basis पर bank का cash ratio 46.8% के आसपास है gross NPA में काफी एच्छा reduction हुआ है 2.96 वाला gross and 2.04 पर आचुका है Y&Y basis पर और अगर हम net NPA की भी बात करें तो 1.03 वाला net NPA 0.68% के आसपास है इस समय अगर हम देखें Y&Y basis पर और अगर हम इस समय profit after tax की भी बात करें तो यह bank इस समय लगबग 751 करोड रुपे के profit पर खड़ा है Q3 के अंदर जो कि पिछले financial year के same quarter के अंदर 605 करोड रुपे था यानि कि bank के profit में भी यहाँ पर double digit में लगबग उचाल दिख रहा है Y&Y basis पर भी और ऐसा ही trend में 9 month basis पर दिख रहा है bank लगबग 1635 करोड रुपे के profit पर था पिछले financial year के अंदर अगर हम 9 month के basis पर देखें जो इस समय लगबग 2232 करोड रुपे हो चुका है 35% इस bank ने अपने net profit को ग्रोग रिया है तो आप सोचिए bank के profit में कितना अच्छा उचाल यहां पर दिख रहा है और इसका impact overall year में भी आने वाला है मुझे लगता है इस साले के अंदर ये bank लगबग 2500 करोड रुपे के आसपास का profit वाला bank होगा और double digit ROE वाला bank जैसे आप बन गया है तो bank इस साल तो bank इस साल full financial year के अंदर भी double digit ROE वाला bank ये दिखाई दे रहा है और दूसरा जैसा मैंने आपको बताया था कि मैं आपको management की guidance 2.0 के वारे बताऊंगा जो management ने target set की है 2029 के लिए समझना बहुत जरूर है आपके लिए 2018 में ये bank 206 ब्रांचों पे था 2023 के अंदर 897 ब्रांचीस पे रहे management की माने तो 2029 तक ये ब्रांचे 1700 से 1800 होने वाली है deposit 38,455 करोड रुपे का deposit था 2018 में इस समय अगर देखें 1,76,431 करोड रुपे 4,81 करोड रुपे 5,85,000 करोड रुपे के आसपास bank का F229 तक deposit पहुचने वाला है अब आप सोच लिए bank का business कितना बड़ा होने वाला है तीन गुना तो सीधा सीधा होता हुआ दिख रहा है bank की loan book 1,04,660 करोड रुपे की थी आज 1,89,475 करोड रुपे की है bank की माने तो bank की loan book लगब 5,00,000 करोड को पार कर देगी bank की यहाँ पर loan book में भी bank को तगला उचाल दिखाई दे रहा है return on assets जो negative थी 2018 के अंदर लगबग 2% के आसपास जाते हुँ दिखाई दे रही है और इस समय लगबग 1.2% के आसपास है सबसे बड़ी बात return on equity management को यह लगता 17-18% की return on equity होगी आने वाले 4-5 सालों के अंदर जिस आपसे bank काम कर रहा है कि यानि कि 17-18% की return on equity पर उस समय काम कर रहा होगा जो कि इस समय लगबग 11% के पास पहुच रही है यानि कि अगले आने वाले कुछ जो साल है इस bank के लिए काफी अच्छे साबित होने वाले है जो management ने मेहनत अब करी है अब तक करी है उसका फल अगले कुछ सालों में आपको मिलने वाला है और इस साल इस bank की re-rating क्यों होगी क्योंकि bank का profit अच्छा कासा है bank की asset quality काफी अच्छी है 45 रुपीज के आसपास की book value वाला ये bank दिखता है और लगबग 11 परसेंट की ROI वाला bank इस समय कितने पर trade कर रहा है लगबग 85 रुपीज के आसपास है bank अपने book value के लगबग 1.9 के multiple पे है private sector के अंदर ये bank अगर देखा जाए तो काफी अच्छे valuation पे समय मिल रहा है और इस bank को भी आने वाले समय में चार का, पांच का, तीन का multiple जरूर मिल सकता है private sector के अंदर और जिस हिसाब से bank develop हो रहा है जिस हिसाब से bank की समय काम कर रहा है उस समय उस हिसाब से तो bank की D rating यहाँ पर जरूर होनी चाहिए यह bank भी आपको इस साल काफी तीजी दिखा सकता है और मुझे लगता है यह short term में यह bank जो है 120 रुपर तक के target दिखा सकता है यानि कि अपने current level से लगबख 50% का return आपको देने की शमता रखता है अगर हम short term के इसाब से भी बात करें इस financial year की earning के अधार पर और अगर इस sector की re-rating होती है private sector के bank के यहाँ पर चलते है तो इसकी भी re-rating होगी उसमें bank 3 की multiple पर आए 4 के multiple पर आए तो उस हिसाब से bank आपको 200 रुपर तक भी आसपास जाता हुआ दिख सकता है क्योंकि इनके valuation काफी attractive है और जहाँ पर valuation attractive है earning है निश्चित रूप से वहाँ पर share की re-rating होती है और उस re-rating में ही पैसा बनता है railway sector के अंदर re-rating होई तो जभी आपका पैसा बना है valuation change हुए PE यहाँ पर कंपनियों का EPS बढ़ा तो उनका PE भी बढ़ा तो सभी चीजों में आपको जब सुधार दिखता है जब यह आपका पैसा बनता है तो मेरी नजर में Union Bank of India, IDFC First Bank दोनों के नतीजे काफी अच्छा बया कर रहे हैं इस साल के लिए और आने वाले कुश सालों के लिए Banking सेक्टर के अंदर यह आपको अच्छी बड़ी रैली दिखाने के लिए तयार होते हैं तो उमीद करता हूँ मेरे आज का ये वीडियो आपके मेड़े काम का साबित होगा, दोनों ही कंपणियों के result को लेकर समझने में आपको काफी मदद देगा और अगर आप इनके अंदर invested हैं तो आपको conviction देगा ताकि आप long term के लिए sitting रहें पैसा क्योंकि long term बैटने में ही बनता है trading में न रहकर अगर आप long term invest करेंगे जब ही आपका पैसा यहाँ पर अच्छा खासा बनेगा, तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मलाकात करतें एक नई वीडियो के साथ फिलाल के लिए नमस्कार